हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके का Chenab पुल होगा जब बनकर तैयार हो जाएगा। यहाँ पर एक मॉडल रखा हुआ है, ये मॉडल बता रहा है कि हूबहू कैसा पुल होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं जिस Arch की हम बात कर रहे हैं वो ये Arch है जिसको पूरा कर लिया गया है। और ये Arch इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि दस हज़ार टन एक तो इसका वजन है, मतलब जो ओरिजिनल है, ये मॉडल की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। दूसरी चीज़ है कि इसमें अब सीमेंट या कंक्रीट भरी जाएगी, Arch बना लिया गया है, अब इसमें कंक्रीट भरी जाएगी। एक और चीज़ है, जब इस तरीके का Arch बनता है तो उसकी खासियत ये होती है वो सेल्फ सपोर्टिंग होता है। सेल्फ सपोर्टिंग का मतलब हुआ यहाँ पर जो अलग-अलग केबल्स हैं उनको हटा दिया जाएगा, फिर भी ये Arch जस का तस खड़ा रहेगा। इसके ऊपर जो है अलग-अलग स्ट्रक्चर बनाए जाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि किस तरीके के स्ट्रक्चर्स हैं। और इस Arch के ऊपर एक डेक जाएगा, मतलब वो जगह जहां पर रेल पटरी होकर गुजरेगी, उसको आप यहां पर देख सकते हैं कि किस तरीके का मॉडल है ये। ये तो मॉडल में दिखाया गया पुल होगा कैसा। चलिए हम ऊपर दिखाते हैं कि कहां पर पटरी पड़ेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो जगह है ऊपर जो दिखाई दे रही है, इस पर पटरी डाली जाएगी। ये डेक है। जिस Chenab पुल की हम बात कर रहे हैं कि किस तरीके से कितना ऊंचा होगा और दुनिया का सबसे ऊंचा Arch rail bridge बनाया जा रहा है, तीन सौ उनसठ मीटर ऊंचा। और यहाँ के डेक की जब हम बात करते हैं तो पीछे आप डेक देख भी सकते हैं कि किस तरीके से ये डेक आगे जा रहा है। देखिए ये डेक आगे जाएगा और उसके बाद Arch के ऊपर पहुंचेगा और आगे बढ़ा दिया जाएगा। तो एक बड़ा काम यहाँ पर हो रहा है जिसका हम आपको पूरा अनुमान दे रहे हैं कि किस तरीके से ये पुल होगा, क्या-क्या रहेगा इसमें। तो आने वाले दिनों में निश्चित तौर पर कहा जा सकता है कि Chenab पुल कश्मीर को पूरे देश से जोड़ने का काम करेगा। Siddharth, Reasi NewsStation.